सब्सक्राइब कीजिए Exams Hub के यूट्यूब चैनल को, क्योंकि यहाँ होती है केवल ज्ञान की बातें, आपकी एग्जाम की बातें सटीकता के साथ। JCECEB ने Engineering Counselling के लिए Provisional State Merit List जारी कर दिया है। आप इस मेरिट लिस्ट में अपने डिटेल्स को देख लें और अगर इसमें कोई एनोमेली मिले तो अपनी ऑब्जेक्शन दर्ज कराना ना भूलें। कई स्टूडेंट्स कंप्लेन कर रहे हैं कि उनके एप्लीकेशन को बोर्ड ने इसलिए रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि उन्होंने Local Residential Certificate यानी LRC ऑनलाइन अपलोड नहीं किया था या उसके बदले एक्नॉलेजमेंट स्लिप अपलोड कर दिया था। यहाँ बिल्कुल बोर्ड की गलती है क्योंकि JCECEB इन छात्रों के एप्लीकेशन को रिजेक्ट करने के बजाय ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए उन्हें कुछ अतिरिक्त समय और दे सकता था। परंतु अब जबकि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुका है या प्रोविजनल मेरिट लिस्ट में आपके डिटेल्स में कोई गलती है तो आपके पास ऑब्जेक्शन रेज करने का ये आखिरी मौका है। आप 14 October 2020 के दोपहर 2 बजे तक JCECEB को ईमेल के माध्यम से supporting डॉक्यूमेंट्स भेजकर अपना ऑब्जेक्शन दर्ज करवा सकते हैं। JCECEB का आधिकारिक ईमेल आईडी है jceceboard@gmail.com। जिनका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो चुका है ऑलरेडी, उनका एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगा या नहीं ये तो अब बिल्कुल बोर्ड पर निर्भर करता है, लेकिन बोर्ड तक अपनी आवाज़ पहुंचाने का ये आपके पास आखिरी मौका है, क्योंकि इसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट बन जाएगा उसी के आधार पर काउंसलिंग करवाया जाएगा। अगर आपका नाम उस मेरिट लिस्ट में नहीं होगा तब आप इस वर्ष झारखंड के Engineering Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे।